नमस्कार किसान भाईयों मेरा नाम नरिंद कुमार यादो और मैं आपकी जानकारी के लिए बहुत ही अच्छी खेती में उपयोग होने वाली दवा के बारे में जानकारी देना चाहता हूं जिसका नाम टैक जिव है टैक जिव यानि इसमें जिब्रेलिक एसिट 95% एक ग्राम सूखी पाउडर की रूप में आती है जिसका उपयोग मुक्तिया पौधों की विकास ब्रिद्धी एवं पौधों में फूल कम आते हैं उसके लिए डाला जाता है इसका उपयोग एक ग्राम प्रती तीस लीटर पानी के लिए परियाप्त होता है अर्था देखा जाये तो एक ग्राम की जो मात्रा होती है वो तीस लीटर पानी के लिए परियाप्त होती है इसको किसी अलकोहल में घोला जाता है अलकोहल जैसे की आप डाक्टर लोग जो यूट करते हैं इस्प्रिड ले सकते हैं आप नीबू का रस ले सकते हैं आप इसको घोलने के लिए यदि आपको किसी प्रकार की कुई अलकोहल नहीं मिल पाती है तो किसान भाईयों आप इसको गरम पानी में घोल सकते हैं किसान भाईयों आपको बता दें कि ये बहुत ही सस्ता और बहुत ही अच्छी चीज है जब आपके पौधों में विकास बृद्धी कल्ले का फुटाव ना हो तो आप इसका उप्योग कर सकते हैं इसका उप्योग मुक्तिया सभी फसलों पिर किया जाता है जिबरेलिक एसिड कई ब्यापारिक नामों से आता है जो कि ट्रोपकल का टैकजिप के नाम से आता है सुनी टॉमों का प्रोजिप के नाम से आता है और ये जिबरेलिक एसिड जिसकी मात्रा 0.001 परसंट होती है ये गोल के रूप में भी आता है, गोल के रूप में कुछ ब्यापारिक नाम इस प्रकार हैं, गोल के रूप में ये सुनी टॉमो कम्पनी का होसी के नाम से आता है, इंडो सुिस कम्पनी का ग्रांड के नाम से आता है, इंडो गल्फ कम्पनी का गजब के नाम से आता है, आद पूद्धों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है जैसे कि आप इस समय देख रहे होंगे ठंडियों में अक्सर पूद्धों की बढ़वार रुख जाती है इसको डालने से पूद्धों की ग्रोथ शुरू हो जाती है और फल का साइज मेंटेन होने लगता है फूल जिन फसल की मात्रा बढ़ जाती है इनको डालने से किसान भाईयों होसी की मात्रा तीस हेमल पते लीट पंद्रा लीटर टंकी है धन्यवाद किसान भाईयों